Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 20th of October 2021. तो गाइज आज है तारीख 20 अक्टूबर 2021 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है हडसन बे को, बहुत इंपॉर्टेंट ये जगह है। साथ ही साथ यहाँ पर इसके रिगार्डिंग पहले बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो अच्छे से मैप में देखना कहाँ पर है ये लोकेटेड, इसके आसपास कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं या फिर कोई आइलैंड है। मैप में देखने के बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर 1995 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। बहुत पुराना क्वेश्चन है, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग डेली बेसिस पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व कर रहे हैं। लेकिन देखो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी है, इसको आप लोग सॉल्व कर पाओगे। हाल ही में ये आर्टिकल चर्चा में भी था, देख पाओगे यहाँ पर बात की गई है एकलौता एक ऐसा स्नेक है जो कि नेस्ट को बनाता है। ठीक है, ऐसा स्नेक जो कि नेस्ट को बनाता है, वो पूछा गया कि वो कौन सा स्नेक है, आप लोगों को बताना है। ऑप्शन दिए गए A chain viper, B king cobra, C krait या फिर डी सॉ स्केल्ड वाइपर। तो इसका सही आंसर आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर ट्राई करना और यहाँ पर आप लोग इजीली दे पाओगे, मुझे ऐसा लगता है। ओके, साथ ही साथ जिसको नहीं पता इसके बारे में, मैंने आप लोग को आंसर नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है एटलीस्ट, लेकिन इसके बारे में सर्च ज़रूर करना, बहुत सारी नई नई इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहाँ पर जानने को मिलने वाली है। साथ ही साथ आज क्या क्या पढ़ने वाले हो, अपना सारा टारगेट नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है और रात में सोने से पहले एक छोटी सी कोशिश करनी है कि मैं उसको प्रॉपरली अचीव कर पाऊँ। शुरुआत करते हैं। आज का यह है सबसे पहला आर्टिकल। देखो बात करी गई है उत्तराखंड के अंदर बहुत ज़्यादा बारिश देखने को मिली, मूसलाधार बारिश हुई है जिसकी वजह से बहुत सारा डिस्ट्रक्शन हुआ है यहाँ पर। साथ ही साथ 47 लोगों की जान जा चुकी है। देखो यहाँ पे हम बात करें उत्तराखंड की, अभी दो दिन पहले हमने बात करी थी केरला की, वहाँ पर भी इसी प्रकार से डिस्ट्रक्शन देखने को मिला। बारिश बहुत ज़्यादा हुई, बारिश होने की वजह से फ्लड्स आए, बाढ़ आने की वजह से डिस्ट्रक्शन हुआ है, वहाँ पर भी बहुत सारे लोगों की जान गई है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो फ्लड्स है, जो भी बाढ़ आ रही है, इसके पीछे का रीज़न एक तो बारिश बताया गया, दूसरा आप देख पाओगे अब की बार मानसून कितना ज़्यादा लेट हो गया है विड्रॉ होते होते।
उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे क्लाइमेट चेंज भी एक बहुत बड़ा रीज़न इसके पीछे देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये सारे इंसिडेंट्स क्रिएट हुए हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों की जान गई है, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी बहुत सारे लोगों की जान गई है, नैनीताल में बहुत बुरा हाल है, वो यहाँ पर चीज़ें मैंशन करी गई हैं। प्लस इन सब चीज़ों को देखते हुए जो उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने अनाउंस किया है एक कंपनसेशन, चार लाख रुपए का कंपनसेशन दिया जाएगा जिन भी लोगों की डेथ हुई है उनकी फैमिलीज़ को। ये यहाँ पर इसके बारे में मेंशन किया गया। देखो आर्टिकल में कुछ एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आर्टिकल में काफ़ी हद तक दुखद खबर आपको देखने को मिलेगी, बिल्कुल सही है। लेकिन साथ ही साथ आप देख पाओगे फ्लड्स, यहाँ पर जो ये फ्लड टॉपिक है अपने आप में इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी नेचुरल डिजास्टर्स हैं ये हमारे सिलेबस का पार्ट है। अगर आपने सिलेबस देखा है, आपके पास सिलेबस रखा है, जैसा मैं डेली बेसिस पर बोलता हूँ सिलेबस अपने पास रखा करो, तो उसमें नेचुरल डिजास्टर आपका एक टॉपिक है। तो फ्लड्स काफ़ी चर्चा में है। तो फ्लड के बारे में आप लोगों को बता दूँ, बाढ़ के बारे में आप सभी लोगों को मालूम होगा। फ्लड्स में होता क्या है, ये तीन प्रकार की फ्लड होती हैं। कौन कौन सी? एक होती है फ्लैश फ्लड, ठीक है, एफ एफ लिख देता हूँ, और दूसरी होती है रिवर फ्लड, इसको आर एफ लिख देता हूँ, और तीसरी होती है कोस्टल फ्लड, इसको मैं सी एफ लिख देता हूँ। फ्लैश फ्लड में क्या होता है, यहाँ पर ध्यान से सुनते रहना, यहीं पर क्लियर कर लेंगे। फ्लैश फ्लड के अंदर बहुत ज़्यादा मूसलाधार बारिश होती है जिसकी वजह से पानी का लेवल बढ़ जाता है, नदियों के अंदर पानी का लेवल बढ़ जाता है और उसकी वजह से हम लोगों को काफ़ी कुछ डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। रिवर फ्लड के अंदर क्या होता है, अगेन बारिश होती है, बारिश के साथ साथ जो बर्फ़ वगैरह है वो पिघलती है, हमारे ग्लेशियर्स पिघलते हैं और उसका पानी कहाँ इकट्ठा होता है, उसका पानी जाकर समुद्र के थ्रू फिर नदियों में इकट्ठा होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, रिवर फ्लड्स किस चीज़ को कहते हैं कि यानी कि रिवर के अंदर पानी का स्तर बढ़ जाना, तो वो रिवर फ्लड्स की कैटेगरी में आता है। ना उसके बाद आता है कोस्टल फ्लड। कोस्टल मतलब कोस्टल एरियाज कौन से होते हैं, जो समुद्र के किनारे तट वाले एरियाज होते हैं। अब कोस्टल फ्लड कब आएगा, जब सुनामी आएगी या फिर कोई ट्रॉपिकल साइक्लोन आएगा तो उन कोस्टल एरियाज के अंदर एक तरीके से बहुत ज़्यादा फ्लड देखने को मिलेगा, तो वो कोस्टल फ्लड्स कहलाता है। इसके बारे में ध्यान रखना है। ये तीन टाइप्स के फ्लड्स होते हैं जो कि आपके जब ज्योग्राफी पढ़ोगे तो वहाँ पर स्टैंडर्ड बुक के अंदर भी मैंशनड है। देन उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखना, क्योंकि हमेशा आपको कोट करना होगा जब आपने फ्लड के बारे में कोई चीज़ बताई है तो इसके बारे में ध्यान रखना है, ये भी बताना होगा कि हाँ भारत के अंदर कौन-कौन से एरियाज़ हैं जहाँ पर फ्लड को लेकर बहुत ज़्यादा वल्नरेबल एक तरीके से आपको सिचुएशन देखने को मिलेगी। तो वो कौन-कौन से एरियाज़ हैं, तो इंडिया के अंदर अगर हम बात करें पंजाब हरियाणा वाले एरियाज़ आपको देखने को मिलेंगे, साथ ही साथ Uttar Pradesh, north Bihar, West Bengal, Brahmaputra valley, coastal Andhra Pradesh, Odisha, southern Gujarat, तो ये सारे एरियाज़ हैं जहाँ पर फ्लड्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। लेकिन अभी यहाँ पर इस समय में यहाँ पर दो एरियाज़ और ऐड कर दिए गए हैं। वो एरियाज़ कौन-कौन से हैं, केरला और तमिलनाडु, क्योंकि यहाँ पर भी बहुत सारे फ्लड्स देखने को मिलते हैं। ये आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। देखो यहाँ पर आर्टिकल पढ़ना तो है लेकिन उसको हमें अपने सिलेबस से भी रिलेट करना है, स्टैटिक पोर्शन से कवर करना है, इसमें हमारा काम काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है।
नेक्स्ट आर्टिकल में बात करी गई है वैक्सीन के बारे में। देखो यहाँ पर आर्टिकल एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल मैं ये कहूँगा ज़रूर, लेकिन यहाँ पर आर्टिकल में क्या मेंशन किया गया कि अभी भी यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, मतलब बहुत सारे लोग ऐसे बच्चे हैं जिनको अभी तक वैक्सीन का सेकेंड डोज लगा ही नहीं है। ये स्टेटमेंट किसने दिया है? हमारी केंद्र सरकार ने ये स्टेटमेंट दिया है। इस मैप के थ्रू आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। देखो इस मैप में क्या बताया गया, यहाँ पर आपको क्लियरली विजिबल होगा मैप। एक स्टेटमेंट दिया गया है कि लगभग 30.4% अभी इंडिया के एडल्ट बचे हुए हैं, एडल्ट की पॉपुलेशन इतनी बची हुई है जिन्होंने एक तरीके से आप कह सकते हो कि आ, मतलब अभी यहाँ पर मतलब इतनी पॉपुलेशन है जिन्होंने वैक्सीन के दोनों डोजेस लिए हैं। आप कह सकते हो 100% पॉपुलेशन में से 30% तक यहाँ पर जो पॉपुलेशन है उन्होंने यहाँ पर ये कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के दोनों डोजेस लिए हैं। और ये डेटा कब तक का है तो 18 अक्टूबर तक का डेटा है। तो आप समझ सकते हो अभी बहुत कम ही लोगों को यहाँ पर वैक्सीन के दोनों डोज मिल पाए हैं। अभी बहुत सारे एरियाज है जहाँ पर बहुत सारे लोग बचे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ये सारी चीज़ मेंशन करी गई, इंडिया का मैप दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख पाओगे लद्दाख वाला एरिया जो है, जम्मू कश्मीर वाला एरिया जो है, यहाँ पर ज़्यादातर एडल्ट को ये वैक्सीन के डोजेज मिल चुके हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो कुछ एरियाज आपको ये वाले देखने को मिलेंगे, राजस्थान वाला एरिया देखने को मिलेगा और उसके बाद यहाँ पर छत्तीसगढ़ वाला, जितने भी ये एरियाज आपको देखने को मिलेंगे रेड कैटेगरी में या फिर लाइट रेड कैटेगरी में, यहाँ पर बहुत सारे एडल्ट्स बचे हुए हैं, इनको अभी वैक्सीनेट करना है, ठीक है। तो ये आप लोग देख पा रहे होंगे। ओके, तो यहाँ पर I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। वैसे एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी फिलहाल एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल है, देखो इसको ज़्यादातर लोग स्किप कर देंगे, लेकिन इस आर्टिकल का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है हमारे GS paper two international relations के अंदर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम बात करेंगे श्रीलंका इंडिया फिशरमैन डिस्प्यूट्स के बारे में। फिशरमैन को लेकर एक बहुत बड़ा इशू चलता है यहाँ पर। मैं पिछले कुछ दिनों में, लगभग दो तीन दिन पहले हमने डिस्कस किया था शायद इस इशू के बारे में, या फिर और ज़्यादा दिन भी हो गए होंगे, कोई बात नहीं, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। देखो अभी यहाँ पर ये इशू फिर से चर्चा में आ चुका है। वो क्यों चर्चा में आया है? क्योंकि तमिलनाडु के अंदर अगर आप बात करोगे तो तमिलनाडु का एक व्यक्ति है, फिशरमैन आप कह सकते हो, तो एक तरीके से ये डूब के इनकी डेथ हो गई है। और यहाँ पर क्या मतलब कारण क्या था? कारण ये था जिस बोट में ये थे इनकी बोट टकरा गई श्रीलंका के बोट से और एक तरीके से श्रीलंकन बोट से, और टकराने के बाद यहाँ पर ये व्यक्ति पानी में गिरा और डूब कर यहाँ पर डेथ हो गई है। तो फिशरमैन कहाँ से बिलोंग करता था मैंने आपको बता दिया है, यहाँ पर तमिलनाडु से बिलोंग करने वाला ये व्यक्ति है। समुद्र के अंदर गिरने की वजह से डेथ हो गई है। समुद्र के अंदर क्यों गिरा? क्योंकि इसकी जो बोट है वो श्रीलंकन नेवल वेसल से यहाँ पर ये टकरा गई थी। ओके, उसके बाद आप देख पाओगे यहाँ पर दो और मछुआरे थे, दो और मछुआरे थे उसी बोट पर, और उन दो मछुआरों को डिटेन कर लिया है, कस्टडी में ले लिया है श्रीलंका की नेवल ने, श्रीलंका की नेवी ने। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि इन मछुआरों ने क्या करा, इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन को क्रॉस कर दिया। एक इंपॉर्टेंट टर्म निकल कर आ गया है इस पूरे आर्टिकल से, इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन, या फिर आप कह सकते हो यहाँ पर अगर हम बात करें इंडिया के पर्सपेक्टिव से तो इसको लेकर चर्चा होती है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन करके, यहाँ पर बहुत चर्चा होती है। तो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या है हम लोग इसको समझने वाले हैं, क्योंकि हुआ क्या है, इन फिशरमैन्स ने क्या करा, इस एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को क्रॉस किया और ये श्रीलंका की टेरिटरी में घुस गए।
अब यहाँ पर श्रीलंका की टेरिटरी में घुसे तो श्रीलंका ने यहाँ पर इनको अरेस्ट किया, डिटेन किया है। और ऐसे ही इंसिडेंट हर साल बहुत सारे निकल कर आते हैं। और आप कह सकते हो कि ये तो इंसिडेंट कम है, बहुत बार हमने कवर किया कि गोली वगैरह भी चल जाती है, बहुत सारे लोगों को मार दिया जाता है यहाँ पर इस पूरे एरिया के अंदर। अब यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं क्लियर करने के लिए। सबसे पहली बात, आपको एरिया देखना होगा मैप में। तो मैप में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये इंडिया का नीचे वाला मैप देखने को मिलेगा। इधर तमिलनाडु हो गया, इधर केरला हो गया, तमिलनाडु की हम चर्चा कर रहे हैं, फिर श्रीलंका की चर्चा कर रहे हैं और इंडिया के जस्ट नीचे आपको ये श्रीलंका देखने को मिलेगा। इंडिया और श्रीलंका के बीच में आता है पाक बे, इसको हम लोग पाक स्ट्रेट भी बोलते हैं, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन बन सकता है। और इधर ही यहाँ पर गल्फ ऑफ मन्नार भी बनता है। अब आपको ध्यान देना है पाक बे ये वाला जो एरिया, यहीं पर बहुत सारे डिस्प्यूट्स क्रिएट होते हैं। और आप कह सकते हो इंडिया की बाउंड्री से थोड़ा सा आगे आपको ये इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री लाइन देखने को मिलेगी, या फिर हम कहें तो हम लोग एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की बात करेंगे। बेसिकली यहाँ पर क्या होगा, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, हर कंट्री का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है। मतलब कि यहाँ पर यह भारत की टेरिटरी है, भारत की टेरिटरी से थोड़ा सा आगे चलोगे तो जो कुछ समुद्र का हिस्सा है वो भारत के टेरिटरी के अंदर में ही आता है, वहाँ पर अलाउ होता है, आप फिशिंग वगैरह कर सकते हो, लेकिन इस लाइन को क्रॉस करके आप लोग दूसरी टेरिटरी में नहीं जा सकते, ठीक है, इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस भी रहती हैं। तो फिशरमैन ने क्या किया है, इसी लाइन को क्रॉस किया और क्रॉस करने के बाद ये पहुंच गए श्रीलंका की टेरिटरी के अंदर और वहीं पर ये सारे इंसिडेंट देखने को मिले हैं। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। अब बात करेंगे हम लोग एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बारे में, एग्जैक्टली क्या होता है। तो मान लो यहाँ पर ये इंडिया की लैंड है, लैंड के बाद आगे का जो जगह है समुद्र का हिस्सा शुरू होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो इंडिया का लैंड हो गया। अब यहाँ पर आप कह सकते हो यहाँ पे हम टेरिटरी कैसे पता लगाएंगे, हम बात कर रहे हैं ना एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की, तो जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है ये लगभग आप कह सकते हो 200 नॉटिकल माइल्स तक का डिसाइड किया गया है कि 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो एरिया है वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन की कैटेगरी में आएगा। मतलब कि ये भारत की टेरिटरी हो गई, भारत की टेरिटरी से मान लो यहाँ पर ये वाला जो एरिया है, टूटीकोरिन वाला एरिया है, यहाँ से आप कहोगे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कितना होगा, यहाँ से जितना भी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होगा समुद्र का वो सब भारत की टेरिटरी में आएगा, उसके बाहर का एरिया वो इंटरनेशनल वाटर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, अब आप कहोगे 200 नॉटिकल माइल्स तक का अप्रॉक्स यहाँ पर 370.4 किलोमीटर्स के आसपास का एरिया, मतलब इतना एरिया 370 या 371 किलोमीटर के आस, मतलब इतना एरिया 370 या 300 किलोमीटर, 371 किलोमीटर का जो एरिया है वो इंडिया की टेरिटरी में होगा। उसके बाद वाला जो एरिया होगा समुद्र का वो इंटरनेशनल वाटर्स में आ जाएगा। तो यहाँ पर यही एरिया क्रॉस करके फिशरमैन निकल जाते हैं, इस एरिया को क्रॉस कर देते हैं और उसकी वजह से ये डिस्प्यूट्स देखने को मिलते हैं। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन एग्जैक्टली क्या होता है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है नेक्स्ट आर्टिकल भी। यहाँ पे क्या हुआ है, यूरोपियन यूनियन फूड ने रिकॉल कर लिया एक तरीके से। यहाँ पर भारत के ऊपर काफ़ी सारे इल्ज़ाम लगाए गए, लेकिन भारत इस चीज़ को डिनाई कर रहा है। इल्ज़ाम किस चीज़ का लगाया गया कि एक अनऑथराइज्ड जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस को यहाँ पर एक्सपोर्ट किया है भारत ने, तो ऐसा यहाँ पर बोला गया। अभी किस कंपनी के थ्रू बोला गया है ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे।
एक कैंडी कैंडी कंपनी आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर नाम है मार्स व्रिगले। इन्होंने एक तरीके से बोला है कि हम लोग एक तरीके से रिकॉल कर रहे हैं भारत का जो भी एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस है उसको। अब यहाँ पर जेनेटिकली मॉडिफाइड क्या होता है आगे मैं आपको बताऊंगा, पहले हम लोग इस आर्टिकल को समझ लेते हैं। देखो बोला क्या गया, बोला बोला ये गया एग्जैक्टली कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है या फिर जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस की बात हो रही है, चावल की बात हो रही है, ये चावल ने भारत ने एक्सपोर्ट किया है किसको, यूरोपियन यूनियन को। लेकिन जो भारत ने एक्सपोर्ट किया था इसमें से बहुत सारा जो राइस है वो टूटा वाला था, मतलब ख़राब राइस था, कॉन्टेमिनेटेड था और यहाँ पर आप कह सकते हो टूटे टुकड़े में था। तो यहाँ पर यूरोपियन यूनियन ने क्या करा, उसको पीस कर उसका फ्लोर बनाकर आटा बनाकर उसको दूसरी चीज़ों में इस्तेमाल किया है। तो मतलब यहाँ पे बोला गया भारत के थ्रू यहाँ पे अनऑथराइज जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस को एक्सपोर्ट किया गया, ये आप देख पाओगे ऐसा स्टेटमेंट आ रहा है यूरोपियन कमीशन के थ्रू, ठीक है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो एक अलर्ट भी जारी किया गया है। तो इन सब चीज़ों को इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग भारत का क्या स्टेटमेंट आया है, भारत ने यहाँ पर भारत की जो कॉमर्स मिनिस्ट्री है उन्होंने बोला जो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस की आप बात कर रहे हो ना, ये इंडिया के अंदर कमर्शियली ग्रो ही नहीं किया जाता, कमर्शियली यहाँ पर उगाया ही नहीं जाता है। ये जो भी यहाँ पे लांछन लगाए जा रहे हैं, जो भी यहाँ पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, वो सब भारत की इमेज को ख़राब करने के लिए लगाया जा रहा है। भारत क्योंकि एक बहुत रिलायबल, बहुत विश्वसनीय फूड सिक्योरिटी प्रोवाइडर है। हम लोग फूड सिक्योरिटी के अंदर नंबर वन पर आ रहे हैं, एक तरीके से हम लोग एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट के अंदर नंबर वन या टू पर रहते ही हमेशा। यहाँ पर अगर आप कह सकते हो तो इन सब चीज़ों को देखते हुए भारत की इमेज को ख़राब किया जा रहा है, ये इंडिया का स्टेटमेंट देखने को मिलेगा। देखो अगर हो सकता है थोड़ा बहुत हो जाए, लेकिन जितना नंबर आप बता रहे हो कि इतने मात्रा में यहाँ पर ये अनऑथराइज जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस देखने को मिला है, तो इतने ज़्यादा मात्रा में नहीं होगा। तो ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। प्लस भारत के अंदर जो एनुअल राइस एक्सपोर्ट है, ये आप डेटा याद रख सकते हो, भारत के अंदर से जो साल भर में राइस एक्सपोर्ट है वो लगभग 18 मिलियन टन्स तक का देखने को मिलता है। और कितने कॉस्ट का है, लगभग 65,000 करोड़ रुपीस का यहाँ पर ये हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं राइस को। और कितनी कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करते हैं, लगभग 75 कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट करते हैं। उसमें से यहाँ पर जो यूरोपियन यूनियन कमीशन है, यूरोपियन कमीशन बेसिकली यहाँ पर ये रैपिड अलर्ट जारी कर दिया है इसने। यहाँ पर एक अलर्ट जारी ये किया कि भारत के यहाँ से जो राइस आया था, इंडिया से जो राइस आया था, उसमें बहुत सारा ब्रोकन राइस था, तो ये एक तरीके से अनऑथराइज राइस की कैटेगरी में आएगा। और उसी प्रकार से ये इंसिडेंट बहुत पहले से चल रहा है, 21 जून की बात है, अभी जो यहाँ पर 21 जून निकली है, वहाँ पर फ्रांस ना फ्रांस ने एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया था कि अनऑथराइज जेनेटिकली मॉडिफाइड जो राइस फ्लोर है इसको आइडेंटिफाई किया गया और भारत से कोई ना खरीदे। यहाँ पर आप कह सकते हो एक, एक अलर्ट जारी किया गया, किसके लिए, ऑस्ट्रिया के लिए, Belgium, check Republic, Germany, Italy, Netherland, Poland, Spain, UK, US के लिए यहाँ पर आप कह सकते हो ये इन्होंने एक तरीके से अलर्ट जारी कर दिया कि यहाँ पर इस प्रकार से अनऑथराइज जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस आ रहा है।
आई होप आपको क्लियर हो चुका है। अब देखो यहाँ पर आपको मालूम होगा यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया था बोलगार्ड को लेकर। बोलगार्ड क्या है? बोलगार्ड भी क्या था, एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप थी। आगे मैं आपको बताता हूँ। ये वाला जो पिक्चर है, ये पिक्चर मैंने आप लोगों से लगभग मई के महीने में शेयर किया था, ठीक है, इस साल के मई के महीने में शेयर किया था, आपको मालूम होगा, आप लोग सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पर। यहाँ पे मैंने आपको बताया था जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के बारे में। देखो जेनेटिकली मॉडिफाइड जो भी क्रॉप होती है वो एक तरीके से यहाँ पर जीन को क्या करा जाता है, आर्टिफिशियली इंसर्ट किया जाता है। मान लो यहाँ पर एक स्पीशी ये है, ठीक है, इस स्पीशी के अंदर एक अलग से एक दूसरी स्पीशी का जो जीन है वो इसमें आर्टिफिशियली डाला जाता है, जिसकी वजह से एक नया क्रॉप पैदा होकर एक नया क्रॉप पैदा होकर निकलता है। इसको हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप बोलते हैं, ठीक है। और आप कह सकते हो ऐसे बहुत सारे क्रॉप्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि बीटी कॉटन हो गया, बीटी ब्रंजल हो गया। लेकिन आप कह सकते हो कि इंडिया को पहला जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप मिला था वो बीटी कॉटन ही था, ठीक है। बीटी कॉटन के बारे में मेंशन है। प्लस मैंने आपको बताया ना, ये चीज़ बोलगार्ड के बारे में आप लोगों को पहले बता चुका हूँ। बोलगार्ड वन यहाँ पर आप कह सकते हो एक तरीके से ये भी एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप आप देखो देखने को मिलेगा। बीटी कॉटन की बात हो रही है बेसिकली। तो यहाँ पर क्या है कि आप देख सकते हो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप क्या है, इसको हमें समझना था, ये हम लोगों ने समझा है। देन उसके बाद एक और चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो देख पाओगे आपकी बार यूपीएससी ने क्वेश्चन क्या पूछा था, बोलगार्ड वन और बोलगार्ड टू। ये जो टेक्नोलॉजीज हैं ये मेंशन करी जाती हैं किस कॉन्टेक्स्ट में, ये टेक्नोलॉजी मेंशन की जाती है developing genetically modified crop plant के अंदर, ठीक है, जो कि अभी हमने बीटी कॉटन की बात की थी, इसके अंदर भी यहाँ पर इस टेक्नोलॉजी बोलगार्ड का ही इस्तेमाल किया गया था। ओके, अब चलते हैं आगे न्यूज़पेपर पर। अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट यहाँ पर बात हो रही है चाइनीज़ पेट्रोलिंग यहाँ पर थोड़ी सी बढ़ती हुई नजर आई है, slightly up in the east यहाँ पर देखने को मिला है ईस्टर्न सेक्टर के अंदर। मतलब जो एक तरीके से पेट्रोलिंग मतलब क्या होता है, दस्तक मारना, तो इसको थोड़ा सा इंक्रीज किया गया है। तो इंडिया और चाइना दोनों मिलकर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रहे हैं एलएसी के पास, यही एक सबसे बड़ा कंसर्न वाला एरिया है। इसी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की वजह से दोनों कंट्रीज़ के बीच में रेगुलरली डिस्प्यूट्स देखने को मिल रहे हैं। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो जो चाइनीज़ पेट्रोल से चाइनीज़ ने अपनी दस्तक बढ़ा दी है ईस्टर्न सेक्टर के अंदर LAC line of actual control के पास, तो ये आप लोग देख पाओगे इन्होंने बताया है। प्लस यहाँ पर इन्होंने अपने जितने भी एक्सरसाइजेज वगैरह हैं वो भी इंक्रीज़ कर दी हैं। और ये सब क्यों किया गया है, क्योंकि लद्दाख वाले रीजन में पिछले एक साल से दोनों कंट्रीज़ के बीच में रेगुलरली डिस्प्यूट्स आपको देखने को मिलेंगे। ये सारी स्टेटमेंट दी गई है हमारे लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे जी के द्वारा, ठीक है, ट्यूसडे में ये सारी स्टेटमेंट दी गई। साथ ही साथ इन्होंने यहाँ पर ये चीज़ भी मैंशन करी है कि इंडिया और चाइना दोनों मिलकर दोनों ने कोशिश की है इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने की, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल वाला एरिया है इसके पास। मान लो ये एरिया लाइन हो गई, इसके बाद यहाँ पर इंडिया इधर हो गया, इधर चाइना हो गया, इधर इंडिया अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की कोशिश कर रहा है, इधर चाइना अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की कोशिश कर रहा है। इनफैक्ट चाइना ने बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी डेवलप कर लिया है, लेकिन इंडिया जब यहाँ पर डेवलप करता है तो चाइना यहाँ पर वापस से हमारी टेरिटरी में घुसने की कोशिश करता है और कोशिश ये करता है कि हम लोग कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वहाँ पर ना करें, और इसी कारण की वजह से दोनों कंट्रीज़ के बीच में यहाँ पर ये डिस्प्यूट्स देखने को मिल जाते हैं।
लेकिन उसके बाद हमारी आर्मी बोलती है आज के टाइम पर हमने यहाँ पर चाइना को काउंटर करने के लिए बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल कर लिया है, प्लस उसके बाद हमारे पास ड्रोन टेक्नोलॉजी है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल जिसको बोला गया है, प्लस रडार है जिसका हम लोग अपना इस्तेमाल कर रहे हैं, और जो सर्विलेंस है, जो निगरानी है, उसको हम लोग थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। उसके बाद दोनों साइड्स, यहाँ पे मैंने आपको बता दिया इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर ही क्या होता है, दोनों साइड्स के बीच में इशूज़ क्रिएट होते हैं, इनके द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया। देन उसके बाद अब क्या है कि देखो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा तो उससे फ़ायदा क्या होगा, जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा तो वहाँ पर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने ट्रूप्स को बॉर्डर के ऊपर अपने जो ट्रूप्स हो गए उनको डिप्लॉय कर सकते हैं, उनको फैला सकते हैं, उनको तैनात कर सकते हैं। हमारे पास थोड़ी सी ज़्यादा कैपेबिलिटी वहाँ पर बढ़ जाएगी जैसे जैसे वहाँ पर सारे इंफ्रास्ट्रक्चर्स डेवलप होंगे। तो इससे यहाँ पर एक तरीके से कोई कंट्री चाहेगा नहीं, पड़ोसी कंट्री यहाँ पर चाइना चाहेगा नहीं कि इंडिया जो है अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करे, तो इसकी वजह से डिस्प्यूट्स देखने को मिलते हैं। प्लस मैंने आपको बताया हमने बॉर्डर पर निगरानी को बढ़ा दिया है, एनहांस कर दिया है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी था हमारे लिए, और हमने टेक्नोलॉजीज़ वगैरह को भी इंक्रीज़ कर लिया है। आने वाले टाइम पर भी हम अपने टेक्नोलॉजी के अंदर और ज़्यादा इंक्रीमेंट करने वाले हैं। उसके बाद लगभग 3488 किलोमीटर का आपको ये एलएसी देखने को मिलेगा। इसमें से 1346 किलोमीटर की जो एलएसी है वो आपको ईस्टर्न सेक्टर के अंदर देखने को मिलेगी, वहीं पर ये डिस्प्यूट्स के बारे में चर्चा हो रही है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया, आप कह सकते हो आज के टाइम पर 17 माउंटेन स्ट्राइक कॉप्स आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। इनकी शुरुआत 2014 में हुई थी। नाउ अब ये फुल्ली ऑपरेशनलाइज कर दिए गए हैं और यहाँ पर आप कह सकते हो जितनी भी यूनिट्स है ये एक तरीके से क्या करेंगे, कॉम्बैट सपोर्ट करेंगे, लड़ाई वगैरह में मदद करेंगे, और इनको एक तरीके से फुली इक्विप किया जा रहा है, इनको वेपन्स वगैरह प्रोवाइड करे जा रहे हैं। तो मतलब ओवरऑल की बात करें तो यहाँ पर एक सिक्योरिटी को एनहेंस करने की बात की गई है। साथ ही साथ हम लोगों के पास आज के टाइम पर बहुत सारे इक्विपमेंट्स देखने को मिलेंगे और हम लोग आज के टाइम पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रहे हैं इस रीजन के अंदर। साथ ही साथ हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के साथ साथ वहाँ पर चिनूक हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर पहुँचा देंगे। प्लस उसके बाद हमारे पास आप कह सकते हो आज के टाइम पर M triple seven ultra light howitzer देखने को मिलेगा। ये सब यहाँ पर क्या करेगा, हमारी पोजीशन को और ज़्यादा मजबूत करने वाला है। तो बेसिकली यहाँ पर बात की गई है चाइना उधर से स्ट्रांग होगा तो भारत भी यहाँ से प्रॉपरली स्ट्रॉन्गर देखने को मिलेगा। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, कल मैंने आपको समझाया था यूनाइटेड नेशन ने यहाँ पर फोकस किया है बांग्लादेश के ऊपर। बांग्लादेश से बोला है कि आपको अटैक्स वगैरह को रोकना होगा क्योंकि बांग्लादेश के अंदर माइनॉरिटीज कम्युनिटी के ऊपर अगर हम बात करें वहाँ पर जो हिंदूज है वो बहुत कम है, तो हिंदू माइनॉरिटी के अंदर आ रहे हैं, हिंदू माइनॉरिटीज़ को यहाँ पर प्रोटेक्शन देने की बात की है यूएन ने। हुआ क्या था, हुआ यह है हिंदूज के ऊपर बहुत सारे अटैक हो रहे हैं बांग्लादेश के अंदर, आप लोगों ने देखा है। इन हाल ही में हमने बहुत सारे आर्टिकल्स कवर करे, अभी दुर्गा पूजा हुई वहाँ पर पंडाल पर अटैक किए गए, ठीक है, उसके ऊपर उसके बाद टेम्पल्स पर अटैक किए गए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो हिंदूज को रेगुलरली, ऐसा नहीं है कोई नई बात है, नई बात नहीं है, बहुत लंबे समय से यहाँ पर आप देख पाओगे रेगुलरली अटैक किया जा रहा है। दूसरी बात ये देखने को मिलेगी कि कोई भी मान लो आप कह सकते हो हिंदूज के सपोर्ट में नहीं आया वहाँ पर, बहुत सारे जो बांग्लादेशीज़ हैं जो एक तरीके से मुस्लिम्स हैं उनका बहुत अच्छा यूट्यूब चैनल है, बहुत सारे अच्छे मतलब ग्रोथ देखने को मिलेगी उनके, लेकिन कोई भी सपोर्ट में आया नहीं है, ऐसा आपको ये देखने को मिलेगा। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए यूनाइटेड नेशन ने बोला है कि देखो आपको जो हिंदूज माइनॉरिटीज़ हैं बांग्लादेश के अंदर उनको एक प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है और आप कह सकते हो वो बांग्लादेश के अंदर इन अटैक्स को रोकना होगा। वो एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पे मेंशन किया गया है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल जिसके बेसिस पर आज का थंबनेल है, ठीक है, थंबनेल में मुझे थोड़ा सा टाइम लग जाता है यार, अ, मुझे थोड़े बहुत चेंजेस करने पड़ गए थंबनेल के अंदर <laughs> वो बताऊंगा क्यों करने पड़ गए बाद में। अभी फिलहाल यहाँ पर ये जो आर्टिकल है इसको हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पर क्या है, strategy meet discusses Chinese cyber attack. अब देखो यहाँ पर चाइना की तरफ से साइबर अटैक के इश्यूज बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। अब इन इश्यूज को टैकल करने के लिए एक तरीके से एक मीटिंग चल रही है और उस मीटिंग के अंदर लंबे मतलब घंटों तक बातचीत हुई है कि किस प्रकार से हम लोग चाइना के द्वारा जो ये साइबर अटैक है उनको रोक सकते हैं। ये आप देख पाओगे मीटिंग चल रही है, होम मिनिस्टर अमित शाह बैठे हुए हैं सामने और ये मीटिंग चल रही है national security strategies conference New Delhi के अंदर। मंडे में ये सारी बातचीत हुई है, लंबे समय तक कॉन्फ्रेंस चला, घंटों बैठकर बातचीत हुई है, डिटेल्ड डिस्कशन हुआ है। यहाँ पर आप कह सकते हो चाइना के थ्रू जो भी साइबर अटैक किए जाते हैं उसको हम लोग कैसे तोड़ सकते हैं उसके बारे में ये डिस्कशन हुआ। दूसरा टॉपिक उठाया गया इलीगल माइग्रेशन जो देखने को मिलता है वो यहाँ पर उठाया गया। तीसरा टॉपिक उठाया गया कि किस प्रकार से हम लोग आतंकवाद को टैकल कर सकते हैं। तो इन तीन टॉपिक के बारे में चर्चा हुई है। नौ घंटे तक ये कॉन्फ्रेंस चला है, अलग अलग सेपरेट सेशंस में यहाँ पर ये बांटा गया। तो आप देख पाओगे बहुत सारे स्टेट्स के यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन आपको ये देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर मैंने आप बताया ना जैसे कि कि जो साइबर अटैक इंक्रीज हो रहे हैं, चाइना की साइड से साइबर अटैक देखने को मिलते हैं। हाल ही में हमने देखा है एक पावर आउटेज किया गया था मुंबई के अंदर, यहाँ पर एक पावर आउटेज हुआ था, प्लस और भी ऐसे इंसिडेंट्स हुए थे जहाँ पर पता लगाया गया कि जो चाइनीज़ के हैकर्स हैं इन्होंने ये काम किया है, इन्होंने यहाँ पर ये अटैक किया है, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा। तो जो चाइनीज़ हैकर हैं इन्होंने टारगेट किया था हमारे अलग अलग पावर सेंटर्स को, नवंबर में टारगेट किया था, नवंबर 2020 में, फरवरी 2021 में भी टारगेट किया था। मैंने आपको तब डिटेल में समझाया था साइबर अटैक के बारे में, प्लस मैंने आपको बताया था साइबर सिक्योरिटी के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं और क्यों ज़रूरत है। ये इसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है कि साइबर सिक्योरिटी को लेकर क्या आज के टाइम पर हमें ज़रूरत है, क्या हम कर रहे हैं, गवर्नमेंट इनिशिएटिव क्या है। तो ये कुछ चीज़ें आपको क्लियर करके चलनी पड़ेगी, पहले से ही आपको ये सारे एक तरीके से टॉपिक तैयार करके रखना होगा। तो इसमें एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। जो साइबर सिक्योरिटी है, साइबर सिक्योरिटी का मतलब क्या है, जो साइबर अटैक है उसके रिगार्डिंग हमें एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना। एक तरीके से आप कह सकते हो साइबर अटैक देखने को मिलते हैं, बहुत सारे अटैक आप समझ गए होंगे, कंप्यूटर्स के माध्यम से अटैक किए जाते हैं, हैकिंग की जाती है, ठीक है, उस चीज़ के रिगार्डिंग एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाने की बात की जाती है। आज के टाइम पर साइबर जो सिक्योरिटी की ज़रूरत क्यों है हमें, ज़रूरत इसलिए है क्योंकि अगर हम बात करें चाहे वो यूएस हो, चाहे वो बहुत सारी कंट्रीज़ हो जिनके ऊपर साइबर अटैक लगातार देखने को मिल रहे हैं, लगातार यहाँ पर अटैक्स किए गए हैं। उसके बाद बोला गया आज के टाइम पर बहुत सारे डेवलप्ड कंट्रीज़ है जिनके पास साइबर वॉरफेयर की कैपेबिलिटी है। वो कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं? वो है यूएस, चाइना, रशिया, इसराइल और यूके आपको देखने को मिलेगा। इनके पास कैपेबिलिटी देखने को मिलेगी साइबर वॉरफेयर की, यहाँ पर ये साइबर वॉरफेयर में उतर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बोला गया दूसरा रीज़न जिसकी वजह से हम लोग को ज़रूरत है आज के टाइम पर साइबर सिक्योरिटी की, वो है आज के टाइम पर सारी चीज़ें डिजिटलाइज हो चुकी हैं। इनफैक्ट कोरोना के बाद तो और ज़्यादा चीज़ें डिजिटलाइज हो चुकी हैं। डिजिटल हम लोग काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं, चाहे हर एक, चाहे फाइनेंशियल सर्विसेज हो, चाहे banks, power, manufacture, nuclear power plant, सब कुछ यहाँ पर डिजिटल माध्यम से चल रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा, इनको लेकर यहाँ पर एक कंसर्न है, तो इस वजह से हम लोग को क्या चाहिए, इस वजह से हम लोग को साइबर सिक्योरिटी चाहिए। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर बोला गया तीसरी ज़रूरत यह है कि हाल ही में साइबर अटैक बहुत सारे देखने को मिले। चाइनीज़ ग्रुप, एक चाइनीज़ ग्रुप है रेड इको करके, इसने यहाँ पर एक साइबर अटैक किया था इंडिया के पावर सेक्टर पर, जैसे इस आर्टिकल में भी मेंशनड है, मैंने आपको बताया ना, तो इस आर्टिकल में मेंशनड है। तो रेड इको ने यहाँ पर मालवेयर का इस्तेमाल किया था। मालवेयर यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर देखने को मिलेगा जिसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर मालवेयर, इसको शैडो पेड बोला गया था, इसका इस्तेमाल करके यहाँ पर आप कह सकते हो हैकिंग की गई थी। तो ये आप लोग देख पा रहे होंगे। इसी प्रकार से बहुत सारे हैक्स देखने को मिलते हैं और इसी चीज़ को देखते हुए हम लोग को एक साइबर सिक्योरिटी की ज़रूरत है। अब क्वेश्चन यह है कि आज के टाइम पर हमारी सरकार क्या कर रही है। देखो सरकार हमारी बहुत कुछ कर रही है, लेकिन उससे पहले दो तीन चीज़ें और ध्यान रख लो। देखो आज के टाइम पर गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट का जो डेटा है वो भी काफ़ी हद तक डिजिटलाइज हो चुका है। प्लस उसके बाद बहुत सारे लोग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बहुत ज़्यादा एक्टिव देखने को मिलेंगे, बहुत सारी वीडियोज़, फोटोज़ शेयर करते हैं, पर्सनल इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, उनको खतरा देखने को मिलता है। इन सब कारणों की वजह से आज के टाइम पर हम लोग को ज़रूरत है किस चीज़ की, साइबर सिक्योरिटी की। तो सरकार साइबर सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाने के लिए अलग अलग इनिशिएटिव चलाती है, ये भी आपको मेंशन करना होगा अपने आंसर राइटिंग के अंदर। वो इनिशिएटिव कौन कौन से हैं, एक है साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव, एक है साइबर स्वच्छता केंद्र, तीसरा है online cyber crime reporting portal, उसके बाद Indian cyber crime coordination centre, then उसके बाद national critical information infrastructure protection centre, then उसके बाद आईटी एक्ट 2000, देन उसके बाद नेशनल साइबर पॉलिसी 2013। यह सारे इनिशिएटिव देखने को मिलेंगे जो कि कहीं ना कहीं साइबर अटैक को टैकल करते हैं। उसके बाद एक नेक्स्ट आर्टिकल देखने को मिलेगा, इंडिया रशिया के बारे में चर्चा हो रही है। Article GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। यहाँ पर बात हो रही है इंडिया और रशिया दोनों को यहाँ पर कॉमन खतरा देखने को मिलेगा अफगानिस्तान से। कॉमन खतरा क्या है वो हमें डिस्कस करना है, टू द पॉइंट बात करेंगे। तो ये सब डिस्कशन, ये सारी स्टेटमेंट दी गई है, एक एम्बेसडर टुवर्ड्स रशिया है, इन्होंने यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई है। इंडिया रशिया आज के टाइम पर कॉमन थ्रेट फेस कर रहे हैं अफगानिस्तान की वजह से। अफगानिस्तान के अंदर काफ़ी क्राइसिस क्रिएट हुए हैं, आपको मालूम है, आतंकवाद काफ़ी बढ़ चुका है, उसकी वजह से भी हम लोगों को ये एक तरीके से कंसर्न देखने को मिल रहा है। ये सब कुछ डिस्कशन हुआ है, आप कह सकते हो कि आ, आ, मतलब कि एक बातचीत हुई है, वहाँ पर ये सब कुछ देखने को मिला है। उसके बाद आने वाले टाइम पर भी एक मीटिंग होने वाली है, मॉस्को फॉर्मेट मीटिंग भी होने वाली है, और मॉस्को फॉर्मेट मीटिंग में तालिबान का जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर है वो होंगे, साथ ही साथ यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र होंगे दिल्ली के, और उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो और भी बहुत सारे लोग देखने को मिलेंगे, एनएसए होंगे, चाइना पाकिस्तान के भी यहाँ पर ये देखने को मिलेंगे, इन लोगों को भी इन्वाइट किया गया है एक मीटिंग के अंदर। लेकिन अभी हम लोग बात करें टू द पॉइंट की इंडिया सॉरी हाँ इंडिया और रशिया को अफगानिस्तान से क्या खतरा है। देखो खतरा लेकर ये बोला गया, खतरे में पहला खतरा है ड्रग ट्रैफिकिंग का, मतलब कि ड्रग्स को लेकर काफ़ी हद तक हेराफेरी हो रही है और इंडिया के अंदर भी बहुत सारे ड्रग्स पकड़े गए हैं। उसी प्रकार से रशिया के अंदर भी ड्रग्स ट्रैफिकिंग का सबसे बड़ा इशू है। उसके बाद टेररिज्म, आतंकवाद बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, तो भारत और रशिया दोनों को खतरा है आतंकवाद का।
उसके बाद इंस्टेबिलिटी काफ़ी हद तक क्रिएट हो चुकी है और आप कह सकते हो ये भारत की बात नहीं हो रही है, रशिया की बात नहीं हो रही है, पूरे सेंट्रल एशिया की बात हो रही है। यहाँ पर बहुत सारे कंट्रीज़ के अंदर बहुत सारा खतरा देखने को मिल सकता है इस अफगानिस्तान की वजह से। ये यहाँ पर चीज़ें मेंशन करी गई हैं और यहाँ पे मॉस्को फॉर्मेट मीट के बारे में बताया गया। जो मॉस्को फॉर्मेट मीटिंग होने वाली है, यहाँ पर हम लोग देखेंगे बहुत सारे लोग होंगे, पाकिस्तान के, अफगानिस्तान के, भारत के और भी बहुत सारे लोग यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं जो कि पार्टिसिपेट करेंगे, डिस्कशन करेंगे कि किस प्रकार से अफगानिस्तान के अंदर पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया, हाँ देखो वही मैंने आपको बताया ना कि अफगानिस्तान का जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसके बारे में चर्चा हो रही है, वही यहाँ पर चीज़ें मेंशन करी गई हैं। उसके बाद यहाँ पर और ज़्यादा कुछ भी नहीं है, आ, मतलब आप इसको देख सकते हो। उसके बाद एम्बेसडर ने एक चीज़ और बोली, एम्बेसडर ने यहाँ पर बोला है कि एस फोर हंड्रेड जो मिसाइल सिस्टम है वो ट्रैक पर है। मतलब देखो टॉपिक क्या था, इस टॉपिक को आगे दूसरी चीज़ में कन्वर्ट कर दिया गया है। इसमें यहाँ पर क्या इन्होंने और स्टेटमेंट बात, बात बताया इंडिया और रशिया के रिलेशंस के बारे में। वो ये है कि अभी भारत के पास, भारत ने डील करी है रशिया से S four hundred missile system की, तो वो जो S four hundred missile system है वो अपना ट्रैक पर है और अभी यहाँ पर जल्दी उसके डिलीवरी हम लोग को देखने को मिलेगी। इस साल दिसंबर तक हमारे पास एस फोर हंड्रेड सिस्टम भी आने वाला है, वो इस आर्टिकल्स में मैंशन किया गया। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ और क्या है तो पेज नंबर नाइन पर सारे पॉलिटिक्स से भरे आर्टिकल हैं, ये हमें बिल्कुल नहीं पढ़ने हैं, ये हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद पेज नंबर टेन पर एक आर्टिकल देखने को मिलेगा, इंडिया, इसराइल, यूएई, यूएस, तीन चारों कंट्रीज ने मिलकर एक नया क्वाड ग्रुप बना दिया है। आपको मालूम होगा एक क्वाड ग्रुप तो ऑलरेडी है और दूसरा क्वाड ग्रुप ये आपको देखने को मिल जाएगा, नया क्वाड ग्रुप बन चुका है। ये आर्टिकल एडिटोरियल पर भी आया है, तो वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे और बिल्कुल सेम ही है, कोई भी डिफरेंस नहीं है दोनों आर्टिकल्स में, बिल्कुल सेम, क्योंकि ऑब्वियसली जो गोल है वो यहाँ पर भी बताया गया होगा क्वाड का और जो गोल है इनका वही वहाँ पर एडिटोरियल पर भी बताया होगा बताया गया होगा। तो वहाँ पर हम लोग डिस्कस कर लेंगे इसके बारे में, ठीक है। यहाँ पर टाइम वेस्ट करना बेकार रहेगा, यही सारी चीज़ आपको वहाँ पर सेम बिल्कुल मेंशन देखने को मिलेंगी। आगे बढ़ेंगे और उसका यहाँ पर और कोई इतना इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने को मिलेगा नहीं इस पेज पर, तो आगे बढ़ेंगे तो फिर हम लोग को पेज नंबर 11 आएगा, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। दुनियादारी में सबसे पहला आर्टिकल बात करता है नॉर्थ कोरिया के बारे में। नॉर्थ कोरिया ने फायर्ड कर लिया, नॉर्थ कोरिया ने अपनी पहली बैलिस्टिक मिसाइल को फायर किया है, ऐसा यहाँ पर सियोल का ये स्टेटमेंट आया है। तो नॉर्थ कोरिया ने फायर किया अपना बैलिस्टिक मिसाइल और यहाँ पर देखो आर्टिकल हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंस रखता नहीं एग्जाम के लिए, लेकिन अभी क्या है ना, ये जो भी रिपोर्ट है अब इससे काफ़ी सारे कंसर्न पैदा होता है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया के पास काफ़ी सारे वेपन्स आपको आपको देखने को मिलेंगे। आज के टाइम पर न्यूक्लियर वेपन्स भी नॉर्थ कोरिया के पास यहाँ पर देखने को मिल जाता है। देन उसके बाद यहाँ पर बोला गया है जो लॉन्च है, बेसिकली ये जो लॉन्च किया गया मिसाइल को, ये रिपोर्ट किया गया कुछ ऑफिशियल्स के थ्रू, साउथ कोरिया के कुछ ऑफिशियल्स है, जापान के कुछ ऑफिशियल्स ने, उन्होंने यहाँ पर इसको रिपोर्ट किया और फिर उसके बाद यहाँ पर इन्होंने और भी इसके बारे में डिस्कशन किया है। तो साउथ कोरिया, जापान, यूएस ने मिलकर यहाँ पर इस पूरे इंसिडेंट के बारे में डिस्कस किया है, जो भी नॉर्थ कोरिया ने अपने बैलिस्टिक मिसाइल को लॉन्च किया, बैलिस्टिक मिसाइल को फायर किया है इसके बारे में। तो आर्टिकल के अंदर बोला गया है जो ये मिसाइल इन्होंने लॉन्च की है, ये सुबह साढ़े दस बजे करीब गई थी करीब यहाँ पर, वो हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं रखता। उसके बाद ये मिसाइल लगभग साठ किलोमीटर की ऊंचाई पर ये मिसाइल को फायर किया गया, साठ किलोमीटर की ऊंचाई पर चल रही थी, लेकिन इस मिसाइल का जो रेंज है वो फोर थर्टी से लेकर फोर फिफ्टी किलोमीटर का मैक्सिमम ये आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद हाँ एक चीज़ और ध्यान रख सकते हो, ये बलिस्टिक मिसाइल का हमने नाम लिया, आखिरकार ये बलिस्टिक मिसाइल होती क्या है इसके बारे में आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ। Ballistic missile plus cruise missile क्या होती हैं पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन मैं फिर से यहाँ पर बता देता हूँ जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। आप यहाँ पर सिर्फ दोनों मिसाइल का पाथ, मतलब जो इनका रास्ता होता है वो ध्यान रखो, आपको क्लियर हो जाएगा। हाँ, उससे पहले एक चीज़ और बताना चाहूँगा, सुबह पाँच बजे डेली बेसिस पर Daily Current Affairs का वीडियो अपलोड होता है, ठीक है। उसमें आज वाले वीडियो में मैंने आपको प्रॉपर डिफरेंस समझाया है, बलिस्टिक और क्रूज मिसाइल के सारे डिफरेंस क्लियर करे हैं। प्लस उसके बाद मैंने बहुत सारी पहला ही आर्टिकल सुबह का सुबह का जो वीडियो है पाँच बजे का Daily Current Affairs वाला, उसका पहला आर्टिकल ज़रूर देख लेना। उसमें मैंने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करी है कि किस प्रकार से एयरप्लेन उड़ता है, टर्बोजेट कैसे काम करता है, टर्बोजेट के बाद कैसे स्क्रैमजेट काम करता है, रामजेट कैसे काम करता है, ये सारे जेट्स के बारे में मैंने बहुत ईजी शब्दों में समझाने की कोशिश करी है, उस वीडियो को ज़रूर देख लेना। ओके, लिंक वैसे आपको यहाँ पर कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाता है, लेकिन कम्युनिटी पोस्ट में शाम को वो पोस्ट कर पाता हूँ। यहाँ पर हाँ बात करते हैं बलिस्टिक और क्रूज मिसाइल की, तो दो प्रकार की आपको मिसाइल देखने को मिलेंगी। होता क्या है, देखो बलिस्टिक मिसाइल का रास्ता कैसे होता है, आपने मान लो यहाँ से मिसाइल छोड़ी, जब आप मिसाइल छोड़ोगे तो ये मिसाइल ऐसे जाती है और ऐसे आती है, इसको हम लोग बोलते हैं बलिस्टिक मिसाइल। बलिस्टिक मिसाइल को ये बोला जाता है, ये हमारे एटमॉस्फेयर को एक तरीके से छोड़ देती है, ठीक है, एटमॉस्फेयर को छोड़ देती है, एटमॉस्फेयर से एग्जिट होने के बाद यहाँ पे पहुंची, उसके बाद वापस से री एंटर कर जाती है, तो वो होती है बलिस्टिक मिसाइल। लेकिन क्रूज मिसाइल क्या होती है, वो हमारे एटमॉस्फेयर में ही रहती है। कैसे चलती है वो, क्रूज मिसाइल ऐसे जाती है और ऐसे चली जाती है, ठीक है। तो ये आपको डिफरेंस याद रखना है बलिस्टिक और क्रूज मिसाइल के बारे में। तो बलिस्टिक मिसाइल अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप देख पाओगे, यहाँ पर भी वर्ल्ड सेक्शन के बारे में बात हो रही है, तो इसराइल और फिलिस्तीन के बारे में डिस्कशन होगा। तो इसराइल ने यहाँ पर अभी कुछ रेसिडेंसी को क्लियर किया है फिलिस्तीनियंस के लिए, जो भी फिलिस्तीन वाले लोग हैं, ठीक है, वो यहाँ पर उनको एक तरीके से अप्रूवल दिया गया ट्यूसडे में, ठीक है, मंगलवार में यहाँ पर अप्रूवल दिया चार हज़ार पैलेस्टीनियंस को कि आप लोग रजिस्टर कर सकते हो as a resident of the West Bank. West Bank के रेसिडेंट की तौर पर आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, और ये अप्रूवल पहली बार दिया गया है पिछले बारह सालों के अंदर, ठीक है, क्योंकि इसराइल ने लगभग आप कह सकते हो कि वेस्ट बैंक को यानी फ़लस्तीन को कब्जाया है बारह साल पहले, और आप कह सकते हो मतलब कि ऑक्यूपाई किया है इस टेरिटरी को, मतलब कि बहुत पहले कब्जा लिया था, लेकिन कब्जाने के बाद यहाँ पर अगर आप देखो, देखोगे तो बारह साल के अंदर यह अप्रूवल दिया है इन्होंने कि इतने पैलेस्टीनियंस को क्या दिया जाएगा, इनको रजिस्ट्रेशन एज अ रेसिडेंट, मतलब ऐसा रेसिडेंट वो लोग यहाँ पर अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं वेस्ट बैंक के अंदर। तो ये पहली बार ऐसी इन्फॉर्मेशन मिली है। इससे क्या साबित होता है, इससे सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट साबित होता है कि इसराइल और फ़लस्तीन के जो रिलेशंस है वो इंप्रूव होंगे आने वाले टाइम पर, और कुछ ना कुछ इंप्रूव हुए हैं, ये बस अंदाज़ा लगा सकते हो, क्योंकि इसराइल और फ़लस्तीन अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फ्लिक्ट है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, साथ ही साथ दुनिया भर में इसकी चर्चा होती है। कॉन्फ्लिक्ट के अंदर टॉप पर यह कॉन्फ्लिक्ट आने वाला कॉन्फ्लिक्ट है, ठीक है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। तो अभी क्या है, रिलेशंस थोड़े से इंप्रूव हुए हैं, वो क्यों हुए हैं, क्योंकि इसराइल ने क्या करा, फिलिस्तीनियंस को वेस्ट बैंक में रहने की एज अ रेसिडेंट रजिस्टर्ड करने की यहाँ पर इजाज़त दे दी है। कितने लोगों को, चार हज़ार लोगों को। इस वजह से इनके रिलेशंस थोड़े से इंप्रूव देखने को मिलेंगे। कहाँ कहाँ पर इसराइल फिलिस्तीन, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले भारत के कंपैरिजन में इसराइल कहाँ है? तो इंडिया के कंपैरिजन में आपको इसराइल यहाँ पर ये देखने को मिलेगा छोटा सा। और उसके बाद यहाँ पर कहाँ है तो इसराइल आपको ये देखने को मिलेगा। अब आपको अभी पैलेस्टीन की बात कर रहे थे, पैलेस्टीन कहाँ पर है? पैलेस्टीन कहीं नहीं है, ये जो वेस्ट बैंक वाला रीजन है ना, यहीं पर पैलेस्टीनियन रहते हैं। उसके बाद गाजा पट्टी वाला एरिया है, यहीं पर भी पैलेस्टीनियन रहते हैं। लेकिन इन दोनों एरियाज में डिफरेंस बहुत है। वेस्ट बैंक के अंदर इसराइल का कंट्रोल है और गाजा पट्टी के अंदर हमास का कंट्रोल है। हमास जो कि एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, आतंकवादी संगठन है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। तो अभी इस एरिया के अंदर 4000 लोगों को रहने की एक तरीके से आप कह सकते हो अप्रूवल दिया गया, वो एज अ रेसिडेंट रजिस्टर कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। देन उसके बाद पेज नंबर ट्वेल्व पर आएंगे, दैट इज बिजनेस सेक्शन। देखेंगे इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से आर्टिकल को। आर्टिकल कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर बात करी गई है जो ग्रॉस एनपीए है, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट। तो जो बैंक्स का एनपीए है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा एट टू नाइन परसेंट, ये बताया गया है। और ये किसके थ्रू बताया? ये बताया गया क्राइसिल ने। क्राइसिल एक, एक तरीके से रेटिंग एजेंसी है, इसने बताया कि देखो आने वाले टाइम पर जो भारत के जो बैंक हैं उनका नॉन परफॉर्मिंग एसेट बढ़ सकता है 7.5 से एट टू नाइन परसेंट तक। अब यहाँ पर कुछ ऐसी खास चीज़ नहीं है, इसी सेंटेंस में सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं हमें। बस हमें एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो है एनपीए। देखो नॉन परफॉर्मिंग एसेट क्या होता है। नॉन परफॉर्मिंग एसेट को समझने के लिए आपको समझना होगा बैंक का स्ट्रक्चर। मान लो कोई बैंक है, यहाँ पर एक कमर्शियल बैंक है, एसबीआई बैंक है, कोई भी बैंक हो गई, ठीक है। यहाँ पर हम एसबीआई का ले लेते हैं एग्जाम्पल। तो ये जो बैंक हो गया, बैंक चलता कैसे है, बैंक के पास पैसा कैसे आता है, तो यहाँ पर इसके बारे में समझना। देखो यहाँ पर बैंक क्या करता है, आप लोगों को एक तरीके से लोन प्रोवाइड करवाता है। लोन तो बाद में प्रोवाइड करवाएगा, पहले हम लोग बात करते हैं कस्टमर्स की। यहाँ पर कस्टमर्स हो गए, कस्टमर्स कहाँ जाता है, बैंक के पास। बैंक के पास जाएंगे, क्या करना है, पैसा को डिपॉजिट करना है, पैसा जमा करेंगे। क्यों? बेवकूफ़ है कस्टमर नहीं, क्या है कि कस्टमर्स को यहाँ पर इसके ऊपर इंटरेस्ट मिल रहा है, है ना, क्या मिल रहा है, ब्याज मिल रहा है थोड़ा सा, यहाँ पर पैसा रखा रखा हमारा थोड़ा सा बढ़ जाएगा, थोड़ा सा बढ़ेगा, ब्याज मिल रहा है, हमें इंटरेस्ट मिल रहा है, तो बैंक यहाँ पर इंटरेस्ट दे रहा है। अब आपका क्वेश्चन होगा बैंक कैसे इंटरेस्ट कमा रहा होगा, ये पैसा बैंक के पास कैसे आ रहा है जो कि बैंक हमें इंटरेस्ट दे रहा है। तो उसके पीछे का रीज़न यह है, आपने बैंक के पास पैसा जमा किया, सबने मिलकर पैसा जमा किया, बैंक ने वो पैसा इकट्ठा करा और पैसा इकट्ठा कर कर वो उसने भी लोन पर दे दिया, वो भी उसने इंडस्ट्रियलिस्ट को दे दिया, बड़े बड़े बिजनेसमैन को दे दिया, जो फैक्ट्रीज लगाना चाहते हैं, इंडस्ट्रीज को ग्रो करना चाहते हैं, बिजनेसेस को ग्रो करना चाहते हैं, वो करोड़ों रुपए का लोन ले लेते हैं बैंक से। तो लोन लेने के बाद आप कह सकते हो वो उसके ऊपर भी इंटरेस्ट देंगे, मतलब ये जो व्यक्ति है अब अब वो बैंक को इंटरेस्ट देगा, ठीक है, वो व्यक्ति जो बिजनेसमैन है वो बैंक को इंटरेस्ट देगा, बैंक आपको इंटरेस्ट देगा। तो इस प्रकार से काम चलता है। तो आप कहोगे बैंक के पास तब क्या बचा, बैंक के पास इंटरेस्ट आया, हमारे पास इंटरेस्ट आ गया, काम खत्म, तो बैंक के पास क्या बचा? ऐसा नहीं है, आपको ये देखना होगा इंटरेस्ट रेट में काफ़ी डिफरेंस होता है। मान लो बैंक ने किसी इंडस्ट्रियलिस्ट, किसी बिजनेसमैन को ये पैसा दिया, 100 करोड़ रुपए दिया, उस पर सपोज अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक एज एग्जांपल लेते हैं, तो बैंक यहाँ पर इंटरेस्ट रेट चार्ज कर रहा है बीस परसेंट कि आप लोग हमें बीस परसेंट इंटरेस्ट दोगे, और बैंक ने आपको कितना दिया, बैंक ने आपको यहाँ पर दे दिया पाँच से आठ परसेंट, तो बाकी जो बचा हुआ पैसा आ गया वो बैंक की कमाई हो गई। ये आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे होता क्या है, ये तो आपने बैंक का स्ट्रक्चर समझ लिया। अब देखो होता क्या है, एनपीए क्या होता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। बैंक ने जो पैसा दिया था बिजनेसमैन को, वो बिजनेसमैन ने अपनी बिजनेस खड़ा करा पैसा लेने के बाद, और वो बिजनेस डूब गया। अब यहाँ पर इस बिजनेस के मान कुछ भी पैसा नहीं है, ये बैंक को नहीं दे पाएगा, और बैंक को एक तरीके से यहाँ पर ये एनपीए क्राइसिस के अंदर काउंट किया जाता है। मान लो ये एनपीए का इंसिडेंट हो गया, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, क्योंकि ये बैंक का पैसा डूब गया। ओके, तो ये ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं। और इसी को लेकर आपको मालूम होगा अभी एक नया बैंक स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, बैड बैंक स्ट्रक्चर। इसी को लेकर एक बैड बैंक होता है। बैड बैंक क्या करता है ये आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। पहले मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, सारे नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाने वाले हैं। उसके बाद बात करते हैं स्पोर्ट्स सेक्शन की। तो स्पोर्ट्स सेक्शन में कोई ऐसा आर्टिकल है नहीं, एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। यहाँ पर बात करी गई है पैडलर पायस के बारे में। तो यहाँ पर जो पायस जैन है ये दुनिया का पहला लड़का बन चुका है अंडर द सेवनटीन्थ, मतलब सत्रह साल के अंडर में अंडर में यहाँ पर ये पहला एक तरीके से बॉय बन चुका है जिसने यहाँ पर रैंकिंग हासिल करी है, एक तरीके से वर्ल्ड के अंदर नंबर वन रैंकिंग हासिल करी है। किस चीज़ के अंदर, इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन के थ्रू यहाँ पर ये सारी रैंकिंग रिलीज़ करी गई है। उस रैंकिंग के अंदर यहाँ पर ये नंबर वन में है। ओके, तो मतलब ये आप ध्यान रख सकते हो इसके बारे में, क्योंकि बाकी तो ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन है नहीं। ठीक है, देखो स्पोर्ट्स सेक्शन में यार कोई ऐसा आर्टिकल आ ही नहीं रहा है। कोई आर्टिकल है, कोई बड़ा इंसिडेंट क्रिएट हुआ है, कोई अवार्ड वगैरह का, तो वो आप लोग कवर कर सकते हो। बाकी आप लोग यहाँ पर इन आर्टिकल्स को स्किप कर सकते हो। चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल सेक्शन के ऊपर। नाउ एडिटोरियल में आज के तीन इंपॉर्टेंट एडिटोरियल यहाँ पर डिस्कस करेंगे। एक है क्वाड के बारे में, नया जो क्वाड ग्रुप है। उसके बाद यहाँ पर कास्ट सेंसस के बारे में डिस्कशन किया गया है। यहाँ पे मैं आपको प्रीलिम्स के रिगार्डिंग कुछ फैक्ट्स बताऊंगा सेंसस के रिगार्डिंग। देन उसके बाद एक आर्टिकल यहाँ पर देखने को मिलेगा, global player in solar power. ये क्या है, इसको हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं डिस्कशन, लेकिन उससे पहले आप देख पाओगे बांग्लादेश के अंदर जो इंसिडेंट हुआ है उसके बारे में चर्चा हो रही है, हमने देख लिया। ये आर्टिकल के अंदर कश्मीर के अंदर बहुत सारे इंसिडेंट्स देखने को मिल रहे हैं, बहुत सारे सिविलियंस की डेथ हुई है, बहुत सारे सोल्जर्स शहीद हुए हैं। क्यों हुए हैं? क्योंकि आज के टाइम पर कश्मीर के अंदर टेररिज्म बढ़ रहा है। उसके पीछे बहुत सारे रीज़न है। एक रीज़न अफगानिस्तान के अंदर जो एक तरीके से यूएस ने विड्रॉ किया है उसकी वजह से भी टेररिज्म बढ़ा है। प्लस यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मेंशन करी गई हैं। तो एक तरीके से आर्टिकल को आप एक बार रीड आउट कर सकते हो, एक रीड आउट करके यहाँ पर इसको हटा देना, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर कर लेना, एक बार रीड कर सकते हो इसको, बाकी यहाँ पर हटा सकते हो। इस आर्टिकल के अंदर वही सारी नॉर्मल सी चीज़ें हैं जो कि हम लोग डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं, तो कुछ यूनिक डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आर्टिकल है अदर क्वाड। अदर क्वाड के अंदर बोला गया इंडिया और यहाँ पर यूएस। देखो क्वाड क्या होता है पहले आपको समझना होगा। क्वाड यहाँ पर मैंने ये एक मान लो शेप बना दिया, इसके अंदर कितने कोने हैं, इसके अंदर चार कोने हैं, ठीक है, चार साइड हैं, इसको हम लोग क्वाड बोलेंगे। तो मतलब चार साइड वाला कोई भी शेप, चार साइड वाला कोई भी फिगर, उसको हम लोग क्वाड बोलते हैं।
तो इस इस क्वाड ग्रुप के अंदर चार कंट्रीज है, कौन कौन सी हैं? इंडिया है, यूएस है, इजराइल है और यूएई है, ठीक है। तो यहाँ पर इन चार ग्रुप्स का ये क्वाड है। इससे पहले वाला क्वाड कौन सा है? तो उसके अंदर अगेन इंडिया है, अगेन यूएस है, लेकिन उसके बाद ऑस्ट्रेलिया और जापान है, उसके बारे में आपको पता होगा। जो नीचे वाला क्वाड ग्रुप है इसका मेन फोकस होता है इंडो पैसिफिक वाले रीजन के अंदर पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन करना, चाइना को टैकल करना। लेकिन ऊपर वाला जो क्वाड ग्रुप है इनका मकसद कुछ और देखने को मिलेगा, इनका डिस्कशन कुछ और है, आपस में कोऑपरेट करने की बात की गई है, आपस में यहाँ पर काफ़ी कुछ डेवलपमेंट करेंगे। वो क्या क्या करेंगे, कल मैंने एक आर्टिकल डिस्कस किया था, उससे हम लोग थोड़ा सा कवर करेंगे, यहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आपको मालूम होगा हाल ही में जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं वो कहाँ गए थे, इजराइल की विजिट पर गए थे और वहाँ पर बैठकर काफ़ी कुछ डिस्कशन किया है। वो डिस्कशन क्या क्या किया है आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। पहली चीज़, इंडिया और इसराइल ने मिलकर एग्री कर लिया है कि ये लोग फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करेंगे। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट मतलब कि कोई भी कंट्री एक दूसरे के ऊपर ड्यूटीज़, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ होती हैं, चार्जेस होते हैं, वो नहीं लगाएंगे। तो ड्यूटी फ्री ट्रेड ट्रेडिंग होगी, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होगा, मतलब इंडिया और इसराइल अपना व्यापार का रिलेशंस ग्रो करने वाले हैं आने वाले टाइम पर। उसके बाद यहाँ पर जो वर्चुअल मीटिंग है उसके बारे में डिस्कशन हुआ। चार कंट्रीज कौन कौन सी हैं, ये क्वाड ग्रुप बनकर आया है नया, वो हमने डिस्कस किया। चार चार कंट्रीज कौन कौन सी देखने को मिलेंगी। उसके बाद यहाँ पर अब्राहम अकॉर्ड के बारे में डिस्कशन हुआ था। अब्राहम अकॉर्ड क्या है तो आपको मालूम होगा कि इसराइल, अभी मैंने आपको इसराइल की लोकेशन दिखाई थी, तो इसराइल के आसपास आपको सऊदी अरेबिया देखने को मिलेगा, यूएई देखने को मिलेगा, ये सारी कंट्रीज देखने को मिलेगी। नीचे आपको बहरीन देखने को मिलेगा, आ, मतलब यहाँ पर आपको बहरीन देखने को मिल जाएगा। तो ये सब आसपास कंट्रीज हैं। तो है क्या, इसराइल ने कब्जा करके बनाया है, मैंने आपको बताया इसराइल ने काफ़ी सारी टेरिटरीज को ऑक्यूपाई किया है। लेकिन हुआ क्या, इसराइल को एज अ कंट्री कोई भी रिकॉग्नाइज ही नहीं करता था। तो सबसे पहली कंट्री कौन सी बनी, बहरीन बना। बहरीन ने इसराइल को एज अ टेरिटरी मतलब एज अ कंट्री रिकॉग्नाइज किया सबसे पहले। फिर उसके बाद पिछले साल की बात है, साल 2020 की, एक अब्राहम अकॉर्ड किया गया। उस अब्राहम अकॉर्ड में यूनाइटेड अरब अमीरात ने यानी कि यूएई ने भी इसराइल को रिकॉग्नाइज कर लिया एज अ कंट्री। तो आप देख पाओगे कहीं ना कहीं इसराइल के जो रिलेशंस हैं वो अरब कंट्रीज के साथ ग्रो हो रहे हैं, अरब कंट्रीज के साथ थोड़े से इंक्रीज होते हुए नजर आएंगे इसराइल के रिलेशन। इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, ठीक है, ये डिस्कशन हुआ। उसके बाद जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं, इन्होंने इसराइल के काउंटर पार्ट से बात करी, मिस्टर लेपिड से काफ़ी कुछ डिस्कशन किया, कोविड नाइन्टीन को लेकर डिस्कशन किया कि यहाँ पर कोविड नाइन्टीन को लेकर दोनों कंट्रीज ने काफ़ी काम किया है। और ये जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है ये 2022 से काम करेगा। 2022 में यहाँ पर आप कह सकते हो इंडिया और इसराइल के जो रिलेशन है वो और ज़्यादा मजबूत होने वाले हैं। तो मेन फोकस क्या रखा गया है, मेन फोकस ये रखा गया है कि इन कंट्रीज़ के रिलेशन और ज़्यादा ग्रो हो। साथ ही साथ यहाँ पर इसराइल ने एक अनाउंसमेंट और कर दिया है। इसराइल ने अनाउंसमेंट किया है कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस को ये एक तरीके से इसराइल ज्वाइन करने वाला है, ठीक है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कल हमने डिस्कस किया था, नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग इसके बारे में बता सकते हो। वही सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मेंशन देखने को मिलेंगी कि हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर विजिट करे इसराइल के अंदर, इसराइल में जाकर ज्वाइन कर लिया है क्वाड्रिलेटरल कॉन्फ्रेंस, और क्वाड्रिलेटरल कॉन्फ्रेंस के अंदर वो चार कंट्रीज कौन कौन सी है मैंने अभी आपको बता दिया, यूएस, इसराइल, यूएई, इंडिया, ये चार कंट्रीज आपको देखने को मिलेंगी। उसके बाद इसराइल के साथ यहाँ पर डील करी है किस चीज़ को लेकर, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर, वो यहाँ पर मेंशन्ड है। अब इससे क्या होगा, जैसे ये क्वाड बनता है एक नया क्वाड वेस्ट एशिया के अंदर यहाँ पर एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलने वाला है। वेस्ट एशिया के अंदर एक और स्ट्रेंथन ग्रुप देखने को मिलेगा। ये हमारे वाले क्वाड से अलग है, दूसरा जो इंडो पैसिफिक वाला क्वाड है उससे अलग देखने को मिलेगा, जैसा मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है। तो यूएई एक बहुत इंपॉर्टेंट आज के टाइम पर कंट्री है इंडिया की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए। यूएई बहुत सारा इन्वेस्टमेंट भी करता है भारत के अंदर, प्लस यूएई ने इंडिया और पाकिस्तान के बीच में मीडिएट किया है, तो इंडिया के लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट गल्फ कंट्री है यूएई, ठीक है। उसके बाद बोला गया अगर हम बात करें हमारे भूतकाल में तो लगभग यहाँ पर आपको तीन चीज़ें देखने को मिलेंगी। इंडिया का जो वेस्ट एशिया पॉलिसी है वो देखने को मिलेगा। इंडिया के जो रिलेशन है वो सुन्नी गल्फ मोनार्कीज, इसराइल और ईरान के साथ अच्छे देखने को मिलेंगे। सुन्नी गल्फ मोनार्कीज मतलब जैसे सऊदी अरेबिया हो गया, यूएई हो गया, ये सारी कंट्रीज हो गई, क्योंकि यहाँ पर सुन्नी मुस्लिम ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। प्लस यहाँ पे मोनार्क देखने को मिलेगा, मोनार्क मतलब किंग का राजा, किंग का रूल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर यह बोला गया। प्लस उसके बाद आप देख पाओगे जो नॉर्मलाइज एग्रीमेंट्स है वो साइन करे गए। इसराइल को रिकग्नाइज किया है यूएई ने और बहरीन दोनों ने मिलकर रिकग्नाइज कर लिया है under the Donald Trump administration, ये हमने देखा। प्लस उसके बाद इंडिया को आज के टाइम पर काफ़ी कुछ बेनिफिट मिलेगा। प्लस यहाँ पर आने वाले टाइम पर इंडिया इन कंट्रीज़ के साथ अपने इंगेजमेंट को और ज़्यादा मजबूत कर सकता है। कौन कौन से सेक्टर के अंदर व्यापार, एनर्जी, क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकता है, मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर और ज़्यादा बातचीत कर सकता है। अब्राहम अकॉर्ड के बारे में मैंने आपको समझाया, अब्राहम अकॉर्ड क्या है, ठीक है। इंडिया के लिए और ईजियर बना दिया, इंडिया के साथ रिलेशंस और अच्छे हो सकते हैं क्योंकि अब्राहम अकॉर्ड में यूएई ने यहाँ पर रिकग्नाइज किया इसराइल को, ये आप देख पाओगे। इससे इसराइल के रिलेशन अच्छे हो रहे हैं, इंडिया को भी बेनिफिट मिलेगा। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट। उसके बाद एक आर्टिकल, एक एडिटोरियल ये है, यहाँ पर ऑथर ने मेंशन किया है global player in solar power. मतलब क्या है, देखो तमिलनाडु के अंदर बातचीत की गई है। तमिलनाडु के अंदर आज के टाइम पर बहुत सारा अच्छा काम हुआ है, खासकर सोलर पावर के बारे में। देखो सोलर पावर में क्या होता है, हम लोग सूर्य की एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे लेकिन हमें उसके लिए सोलर पैनल चाहिए होते हैं। यहाँ पर इस आर्टिकल में अलग अलग सोलर पैनल के बारे में डिस्कशन किया है। दो तीन प्रकार के सोलर पैनल होते हैं, क्रिस्टलाइन और बहुत सारे अलग अलग होते हैं, उनके बारे में डिस्कशन किया है कि आप लोग इन सोलर पैनल्स के ऊपर पैसा खर्च सकते हो और प्लस सोलर पैनल के अंदर ग्रो हो सकते हो, जैसा तमिलनाडु ने ग्रो होकर दिखाया है, ठीक है। तो तमिलनाडु यहाँ पर कंटिन्यू कर, तमिलनाडु की तरह आप लोग यहाँ पर काम कर सकते हो, ऐसा बोला गया। आज के टाइम पर तमिलनाडु के अंदर बहुत सारे मात्रा में बहुत सारे लार्ज स्केल प्रोजेक्ट्स देखने को मिलेंगे जो कि रेगुलरली पिछले कुछ सालों में ग्रो हो रहे हैं। पिछले पाँच सालों के अंदर तमिलनाडु के अंदर जो सोलर पावर की कैपेसिटी है वो बहुत तेजी से ग्रो हुई है, लगभग इंक्रीज होकर 4.4 गीगावाट तक की यहाँ पर पावर इनकी इंक्रीज हो चुकी है। हम लोग का एक गोल है, बहुत ज़्यादा तगड़ा गोल हमने रख रखा है 279 गीगावाट तक का, कि हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, एक तरीके से सोलर पावर के ऊपर डिपेंड होंगे, हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे। तमिलनाडु ने अपनी सोलर पॉलिसी निकाली थी साल 2019 में और यहाँ पर मकसद रखा था कि 9 गीगावाट तक का हम लोग सोलर इंस्टॉलेशन करेंगे, मतलब सोलर पैनल को इंस्टॉल करेंगे 2023 तक।
यहाँ पर तमिलनाडु अपने टारगेट को मीट कर रहा है और आज के टाइम पर आप देख सकते हो करंट कैपेसिटी यहाँ पर क्या है, एक तरीके से यहाँ पर बोलोगे जो करंट कैपेसिटी है उसमें यहाँ पर तमिलनाडु को ज़रूरत है थोड़ा सा तेज़ होने की। यहाँ पर ऐसा बोला गया, देखो तमिलनाडु को थोड़ा सा तेज़ होने की ज़रूरत है डेफिनेटली, लेकिन फिर भी यहाँ पर क्या है तमिलनाडु काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स लगा रहा है, ग्रोथ देखने को मिल रही है, अभी भी यहाँ पर काफ़ी कुछ काम करने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर फिर उसके बाद बोला गया सोलर पैनल्स के बारे में। देखो जो सोलर पैनल्स होते हैं वो अलग अलग प्रकार के होते हैं। पहला जनरेशन यहाँ पर कुछ सोलर पैनल्स देखने को मिलते हैं, एक मोनोक्रिस्टलिन होते हैं और एक होता है मल्टी क्रिस्टलिन, ठीक है। इसके अंदर सिलिकॉन का इस्तेमाल होता है, तो मोनोक्रिस्टलिन और मल्टी क्रिस्टलिन ये सोलर पैनल आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर ये जो मोनोक्रिस्टलिन सोलर पैनल होता है, इन पैनल की जो एफिशिएंसी है वो बहुत अच्छी होती है, चौबीस परसेंट तक की एफिशिएंसी होती है। हालांकि जो मल्टी क्रिस्टलिन होते हैं इनकी एफिशिएंसी मतलब कितना अच्छा काम करेंगे, इनकी एफिशिएंसी बीस परसेंट तक की होती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया जो क्रिस्टलिन सिलिकॉन टेक्नोलॉजीज है वो यहाँ पर बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी है। यहाँ पर ये जो आज के टाइम पर आप कह सकते हो कि हमारा जो पुराना सा मार्केट है सोलर पैनल का, ठीक है, उसके अंदर क्रिस्ट जो सिलिकॉन टेक्नोलॉजी है जो कि यहाँ पर इन मोनोक्रिस्टलिन और एक तरीके से ये जो मतलब कि जो सोलर पैनल है इसके अंदर सिलिकॉन का इस्तेमाल हो रहा है ना, ये सिलिकॉन टेक्नोलॉजी बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी है ऐसा बताया गया है। लगभग पचानवे परसेंट तक जो मार्केट है वो सिलिकॉन टेक्नोलॉजी से ही घिरा पड़ा है। सोलर पैनल ज़्यादातर इससे ही बनते हैं। नाउ जो मोनोक्रिस्टलिन सेल्स हैं वो आज के टाइम पर डोमिनेट कर रहे हैं, मतलब कि मार्केट के अंदर आपको मोनोक्रिस्टलिन वाले पैनल्स आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे। हालांकि यहाँ पर इनकी प्राइस बहुत ज़्यादा हाई होती है, लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं, ये भी आप देख पाओगे। इनका जो रिजल्ट है मोनो पैनल्स के अंदर आप कह सकते हो आ, मतलब कि आ, ये भी बोला गया कि जो मोनोक्रिस्टलिन है, मोनोक्रिस्टलिन की बात कर रहे हैं हम लोग, ये आज के टाइम पर काफ़ी बेहतरीन तरीके से ग्रो होते हुए नजर आएंगे और इनको प्रेफर किया जा रहा है ज़्यादातर क्योंकि इनकी एफिशिएंसी ज़्यादा है, प्लस उसके बाद यहाँ पर लो कॉस्ट एनर्जी लग रही है, प्लस यहाँ पर एनर्जी काफ़ी अच्छी देंगे। तो यहाँ पर बोला गया सोलर पैनल के बारे में, तो दो प्रकार के सोलर पैनल आपको पता चल गए, एक हो गया मोनोक्रिस्टलिन और हो गया क्रिस्टलिन। उसके बाद नई टेक्नोलॉजी आज के टाइम पर हम लोग बहुत सारी लेकर आ रहे हैं। इनफैक्ट यहाँ पर एक नई टेक्नोलॉजी आ चुकी है बाईफेशियल सोलर सेल की, मतलब एक ऐसा सोलर सेल होगा हमारा जो कि बाईफेशियल होगा, मतलब उसके जो दोनों साइड, फ्रंट और बैक साइड, दोनों साइड से यहाँ पर आप कह सकते हो एनर्जी को निकाला जा सकता है, एनर्जी को हार्वेस्ट किया जा सकता है। तो ये एक तरीके से एक और नया सोलर पैनल आ चुका है। तो आप कह सकते हो नई नई टेक्नोलॉजीज हमारे पास रेगुलरली आ रही हैं। हालांकि हमें और भी बहुत कुछ अचीव करना है। सोलर पैनल के मार्केट में हम लोग ग्रो कर रहे हैं, जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर फोकस है हम लोगों का कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग सोलर एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकें। उसके बाद इसके एडिशनल में बोला गया कि देखो आज के टाइम पर सोलर फार्म्स के अंदर एक तरीके से जो रूफ टॉप के ऊपर आप देख पाओगे सोलर पैनल्स का इस्तेमाल होता है। और उसके बाद यहाँ पर एक और सोलर पैनल की बात की गई है, वो है थिन फिल्म्स, ठीक है। एक सोलर पैनल आपको पता चलेगा क्रिस्टलिन, मोनोक्रिस्टलिन, उसके बाद एक सोलर पैनल होता है थिन फिल्म्स, ठीक है। थिन फिल्म्स के बारे में आपको ध्यान रखना है, बहुत यहाँ पे पतला सा यहाँ पर आप देख पाओगे, मतलब लाइट वेट का सोलर पैनल होता है, बहुत कमज़ोर सा आपको ये सोलर पैनल देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पर आप कह सकते हो काम करेगा डेफिनेटली, एक तरीके से फ्लेक्सिबल होता है। इसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में लगाते हैं, व्हीकल्स में लगाते हैं, ये आप देख पाओगे। इसके अंदर यहाँ पर एक तरीके से बहुत मतलब पतला सा देखने को मिलता है, ये आप कह सकते हो।
वो इसके अंदर इस्तेमाल होता है कैडमियम टेलुराइड का, ये आप लोग ध्यान रख सकते हो। हाउएवर जो ये जो एफिशिएंसी होती है थिन फिल्म की बहुत कम होती है। आपको ध्यान देना है जो क्रिस्टलिन सिलिकॉन है, यानी कि यहाँ पर जो हमारे पास अभी जो पहले वाले सोलर पैनल थे जो कि काफ़ी बड़े एफिशिएंसी अच्छी है, वो काफ़ी अच्छे हैं इन थिन फिल्म से, क्योंकि थिन फिल्म यहाँ पर आपको काफ़ी कमज़ोर से सोलर पैनल देखने को मिलेंगे, वो यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। इनकी एफिशिएंसी भी आपको कम देखने को मिलेगी। तो सोलर पैनल्स के बारे में यहाँ पर आप कह सकते हो डिस्कशन क्या है कि कौन से सोलर पैनल कौन से सोलर पैनल बेहतर हैं। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे ग्रेफीन क्वांटम डॉट की भी यहाँ पर एक तरीके से टेक्नोलॉजी आती हुई नजर आएगी। ये भी यहाँ पर सोलर फोटोवोल्टाइक सेल्स के लिए है, सोलर पैनल्स के लिए ही है। ग्रेफीन यहाँ पर बनता है single layer of carbon atom से, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। जो सोलर सेल्स है बेसिकली यहाँ पर ये बनते हैं ग्रेफीन से। एक तरीके से ये एक नई टेक्नोलॉजी हम लोग को देखने को मिलेगी। मतलब क्या है, रेगुलरली हम लोग नई नई टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ते हुए नजर आएंगे सोलर सेल की कैटेगरी के अंडर। अब क्या है, आप यहाँ पर आपको फोकस करना पड़ेगा कि इसके रिगार्डिंग आपको सोल्यूशन लेकर आने पड़ेंगे, लगातार आपको यहाँ पर सोल्यूशन लेकर आने पड़ेंगे। हम लोग काफ़ी तेज़ी से रिसर्च कर रहे हैं सोलर सेल, सोलर पैनल्स के ऊपर, और आपको अपना टारगेट सेट करना पड़ेगा। प्लस उसके बाद यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि आपको उन टारगेट्स को अपनाना पड़ेगा। प्लस उसके बाद आपको जो भी प्रॉब्लम्स हैं इनके अंदर वो काउंटर करनी पड़ेंगी। पॉलिसी सपोर्ट आना पड़ेगा, पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आप एक पॉलिसी नहीं लाओगे तब तक आप नई नई टेक्नोलॉजीज़ को अडॉप्ट नहीं कर पाओगे। तो आपको एक पोर्शन बजट के अंदर आपको रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट रखना पड़ेगा। रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ ग्रोथ के लिए हम लोग को कुछ टेक्नोलॉजीज़ की ज़रूरत है, और यहाँ पर टेक्नोलॉजीज़ इसी प्रकार की टेक्नोलॉजीज़ की ज़रूरत है जो कि हम लोग आगे लेकर चल सकें, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया है। तो ये जो एफर्ट्स हैं ये सारे एफर्ट्स तमिलनाडु की हेल्प करेंगे एक ग्लोबल प्लेयर बनने में सोलर पावर सेक्टर के अंदर, क्योंकि तमिलनाडु आज के टाइम पर काफ़ी बेहतरीन काम करता हुआ नजर आएगा। ओके, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। उसके बाद लास्ट एडिटोरियल बात करता है सेंसस के बारे में। देखो यहाँ पर पहले तो मैं आपको सेंसस के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें बता देता हूँ, फिर उसके बाद आपको कास्ट सेंसस का मतलब समझ में आएगा। यहाँ पे बोला गया है कास्ट सेंसस के बारे में, इंडिया ने यहाँ पर कास्ट सेंसस को करने से मना कर दिया है, आपको मालूम होगा, ठीक है। अब इसके पीछे यहाँ पर कोई सोल्यूशन तो दिया नहीं गया है ऑथर के द्वारा, कोई भी सोल्यूशन नहीं है। देखो आपको दिमाग से पढ़ना है एडिटोरियल कि ऑथर ने लिखा क्या है, तो सोल्यूशन कुछ भी नहीं है यहाँ पर, सिर्फ इन्होंने मुद्दा उठाया कि क्यों नहीं किया गया, आप कर सकते हो इसको। तो अगर हम बात करें कास्ट सेंसस की, तो देखो जीएस पेपर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पहली चीज, जो सेंसस है वो कंडक्ट कौन करता है? देखो सेंसस को कंडक्ट करने के लिए बॉडी है। देखो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, इस आर्टिकल से हटकर ये सारी इन्फॉर्मेशन, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत सारे एग्जाम में बने हैं, क्योंकि यहाँ पर आर्टिकल में करंट इश्यूज है, लेकिन इसको आपको स्टैटिक से रिलेट करना होगा। तो यहाँ पर क्या है कि देखो यहाँ पर बोला गया जो कास्ट है वो सॉरी सेंसस है, बेसिकली जनगणना होती है। हम अभी सेंसस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, फिर कास्ट सेंसस के बारे में डिस्कस करेंगे। जनगणना जो होती है इसको कौन कंडक्ट करता है, तो इसको कंडक्ट करने के लिए बॉडी है एक तरीके से यहाँ पर जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उसके अंडर में यहाँ पर ये काम किया जाता है। उसके बाद जितने भी सेंसस है 1951 के बाद से वो कंडक्ट हो रहे हैं, किस कौन से एक्ट के अंडर में, 1948 सेंसस ऑफ इंडिया एक्ट के अंडर में सारे सेंसस कंडक्ट हो रहे हैं। उसके बाद बोला गया जो लास्ट सेंसस था हमारा वो 2011 वाला था। ऑब्वियसली आपको मालूम होगा हर 10 साल में सेंसस कंडक्ट होता है। जो लास्ट सेंसस था वो 2011 में था, अब एक नया सेंसस तैयार होगा जो कि 2022 तक तैयार होकर मिलेगा हम लोग को, ठीक है।
जो सेंसस 2011 वाला था वो लास्ट है और लेटेस्ट भी अभी तक का हमारे पास, ये हम लोगों ने देखा है। उसके बाद यहाँ पर कुछ और इन्फॉर्मेशन है, देखो यहाँ पर ये बोला गया सेंसस के बारे में कोई नई चर्चा नहीं है। सेंसस जो है जनगणना है वो बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है, लगभग एंशिएंट इंडिया, मिडीवल इंडिया के टाइम पर चर्चा हुआ करती थी। कैसे? तो यहाँ पर अर्लीस्ट जो लिटरेचर है ऋग्वेदा, ऋग्वेदा ने रिवील किया, ऋग्वेदा के अंदर मैंशनड है कि किस प्रकार से हम लोग पॉपुलेशन को काउंट कर सकते हैं, जनसंख्या को काउंट कर सकते हैं। ठीक है, तो आप कह सकते हो ऋग्वेदा के अंदर भी यहाँ पर आपको कास्ट का एक तरीके से कहीं ना कहीं मेंशन देखने को मिलेगा, कास्ट का कॉन्सेप्ट देखने को मिलेगा। उसके बाद जो अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स लिखी गई थी कौटिल्य के द्वारा, इसके अंदर भी पॉपुलेशन को काउंट करने की, यानी जनगणना क्या है, पॉपुलेशन को काउंट करना ही तो है, जनसंख्या को काउंट करना, कितनी जनसंख्या कौन सी कैटेगरी के अंदर है, इन सबको काउंट करना होता है, उसके बेसिस पर सरकार पॉलिसीज लेकर आती है। तो यहाँ पर बोला गया कि देखो यहाँ पर जो ये अर्थशास्त्र है, ठीक है, अर्थशास्त्र के अंदर भी यहाँ पर सेंसस के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें मेंशनड है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर जो मुगल किंग अकबर हैं, इनकी एक रिपोर्ट है एन अकबरी, इसके अंदर भी सेंसस के बारे में बहुत सारी चीज़ें मेंशनड है। तो मतलब सेंसस का जो एक तरीके से बहुत पहले बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है ये बताया गया। आज के टाइम पर नए टाइम पे बात करें, मॉडर्न टाइम्स में जो सेंसस है, मतलब ये हमने देखा एंशिएंट इंडिया, मिडीवल इंडिया, दोनों में यहाँ पर सेंसस के बारे में चर्चा हुई। अब बात करते हैं मॉडर्न इंडिया की। मॉडर्न इंडिया के अंदर भी आप देख पाओगे पहला कंप्लीट सेंसस भारत के अंदर कंडक्ट किया गया था 1830 में, किसके द्वारा? हेनरी वॉल्टर के थ्रू किया गया था, आपको ध्यान रखना है। कहाँ पे किया गया था? ढाका, ढाका के अंदर जो कि बांग्लादेश में है। उसके बाद दूसरा सेंसस क्रिएट किया गया फोर्ट सेंट जॉर्ज के थ्रू, ये आपको ध्यान रखना है। सेंसस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सिंक्रोनस सेंसस और एक होता है नॉन सिंक्रोनस सेंसस, ये आपको ध्यान देना है। ठीक है, नॉन सिंक्रोनस सेंसस कौन से होते हैं? नॉन सिंक्रोनस सेंसस वो होते हैं जो कि एक छोटे से पार्ट्स में क्रिएट होता है। मतलब मान लो इंडिया पूरी कंट्री है, इंडिया के अंदर एक छोटा सा पार्ट है, यहाँ पर जनगणना हो जाएगी, वो नॉन सिंक्रोनस सेंसस है। लेकिन सिंक्रोनस सेंसस क्या होता है? पूरे इंडिया में क्रिएट होना, मतलब पूरे कंट्री के अंदर यहाँ पर जनगणना करना। तो पहला सिंक्रोनस सेंसस कब हुआ था? तो आपको ध्यान रखना है, पहला सिंक्रोनस सेंसस मतलब पूरे भारत के अंदर जो पहली जनगणना हुई थी वो हुई थी 1881 में। किसके थ्रू की गई थी? डब्ल्यू सी प्लॉडन के थ्रू की गई थी, ध्यान रखना। ये उस समय सेंसस कमिश्नर ऑफ इंडिया हुआ करते थे। ये सारे कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में ध्यान रखना है। तब से लगातार हर 10 साल के अंदर सेंसस चल रहा है। 2021 के अंदर भी सेंसस आपको देखने को मिलेगा, नया सेंसस हम लोग को जल्दी मिलेगा। लेकिन अब की बार डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि अब की पहली बार सेंसस डिजिटलाइज वे में देखने को मिलेगा, मतलब कि मोबाइल ऐप के थ्रू आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, डिजिटल वे में सेंसस कंडक्ट किया जाएगा। उसके बाद अब की बार का सेंसस के अंदर खास बात यह है क्योंकि ये हमारे संविधान के अंदर लगभग 22 शेड्यूल लैंग्वेजेस हैं, उसके अंदर जो 18 लैंग्वेजेस हैं उसके अंदर से 18 लैंग्वेजेस में सेंसस अब की बार मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे सेंसस के अंदर अब की बार खास बात यह है कि थर्ड जेंडर को ऐड किया गया है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया, क्या बोला गया कि देखो 140 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि जो सेंसस डिजिटली होगा, डिजिटली हम लोग कंडक्ट करने वाले हैं।
ये आपको देखने को मिलने वाला है। और ये जो सेंसस है वो 2024-25 तक तैयार होगा, तैयार होकर निकल के आएगा, ये हम लोग को पता चलेगा। देखो सेंसस बनने में टाइम लगता है, इनफैक्ट डेटा काफ़ी लंबे समय तक आता रहता है। 2024-25 तक ये सेंसस तैयार होगा। नाउ यहाँ पे बात की गई कास्ट सेंसस की। देखो ये जनगणना होती है, लेकिन कभी जब कास्ट के बेसिस पे होगी, जातिवाद के बेसिस पर होगी, तो वहाँ पर हम लोग यहाँ पर उसको कास्ट सेंसस बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो सरकार आज के टाइम पर कास्ट सेंसस को करने से मना कर रही है, ठीक है। जातिवाद पे जहाँ पे आप कह सकते हो जनगणना करने से मना कर रही है कि एससी कैटेगरी से कितने हैं, एसटी कैटेगरी से कितने हैं, ओबीसी कैटेगरी से कितने लोग हैं। इसको क्यों मना कर रही है? क्योंकि सरकार ने पहले ही काम किया है। सरकार ने 2011 के अंदर यहाँ पर ये कास्ट सेंसस को कंडक्ट किया था, जिसको नाम दिया था socio economic and caste census 2011। और इस सेंसस के अकॉर्डिंग पता ये चला कि सारा सेंसस फेल हो चुका है, इसका डेटा अभी तक रिलीज नहीं हुआ। साल 2011 के कास्ट सेंसस का डेटा अभी तक रिलीज नहीं हुआ, तो अब करना बेकार है। सरकार का कहना है कि पहला वाला सेंसस फेल हो चुका था और अब की बार भी बेकार है। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि यहाँ पर आप देख पाओगे, क्योंकि जो कास्ट सेंसस हुआ था ना साल 2011 में, इसके बेसिस पर पता है कितनी कास्ट निकल कर आई है, कितनी जातियाँ निकल कर आई हैं। 46 लाख कास्ट निकल कर आई थी इस सेंसस के अंदर। मतलब इमेजिन करो यार, तो यहाँ पर 46 लाख कास्ट हो सकती हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इस वजह से यहाँ पर इसको फेल किया गया। क्यों? क्योंकि होता क्या है, कास्ट सेंसस के अंदर एक फेलियर देखने को मिलता है। फेलियर क्या होता है? फेलियर क्या होता है? देखो यहाँ पर बहुत सारी कास्ट होती हैं, लेकिन सब अपना नाम अलग अलग बता देते हैं। मतलब आप कह सकते हो एक कॉमन कास्ट होगी, कॉमन कास्ट अलग अलग नाम से जानी जाती है। अगर हम यादव का एग्जाम्पल ले लें तो यदुवंशी, यादव, यादव और भी बहुत सारी चीज़ें लगाई जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जब भी सेंसस किया जाता है, जब भी इन्फॉर्मेशन ली जाती है, तो यहाँ पर लोग अपना नाम वही बताते हैं, अलग अलग यहाँ पर कास्ट बता देते हैं। हालांकि सब एक कास्ट से बिलोंग कर रहे हैं, यादव कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर सबने अलग अलग नाम बताया है, तो इससे अलग अलग जाति क्रिएट हो जाती है। तो मतलब अलग अलग यहाँ पर पोर्शन बन जाता है। तो इसकी वजह से फोर्टी लाख कास्ट नेम निकल कर आए थे, ये आप देख सकते हो, ठीक है। तो बोला गया इस वजह से ये फेलियर था पहले, अब की बार भी फेलियर निकल कर आएगा। लेकिन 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 यहाँ पर ये जो ऑथर हैं ये बोल रहे हैं कि आपको कास्ट सेंसस करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये 2011 के अंदर आपने कंडक्ट किया था, कितने साल हो चुके हैं? 10 साल हो चुके हैं। क्या 10 साल में आपने इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकाला? ये मुद्दा यहाँ पर ऑथर के द्वारा उठाया गया है कि 10 साल में आपको तो सोल्यूशन निकालना चाहिए था, 10 साल हो चुके हैं, गवर्नमेंट को इस चीज़ को एडमिट करना चाहिए, अब बहुत सारे मेंबर्स को अपॉइंट करना चाहिए, काम अच्छे से हो सकता है। गवर्नमेंट ने इसको नेग्लेक्ट किया है, अपने रिस्पॉन्सिबल को नेग्लेक्ट किया है। यहाँ पर आप काम कर सकते हो इसको अच्छे से लेकर, लेकिन 10 साल तक आपने कर, करा क्या बैठकर? आपको कास्ट सेंसस कंडक्ट करना चाहिए, इसके रिगार्डिंग सोल्यूशन लेकर आना चाहिए। हालांकि सोल्यूशन यहाँ पर प्रोवाइड नहीं किया गया है, चाहे आप लोग पढ़ के देख लेना, तो ये आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। ओके, तो आर्टिकल में ज़्यादा कुछ नहीं है। यहाँ पर कास्ट सेंसस के बारे में मैं कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देना चाहता था, वो मैंने आपको सारी दे दी है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थी। आई होप आपको वो सब क्लियर हो चुका होगा। ओके, उसको पढ़ने के लिए मैंने इस आर्टिकल को हाईलाइट किया। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त और करेंगे, मतलब इस लेक्चर को ऑब्वियसली समाप्त करेंगे। खत्म हो गया वीडियो, सारे आर्टिकल्स हमने कवर कर लिए हैं। आई होप आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हो चुका है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।